हेलो दोस्तों टेक्नोर्स में आप लोग को स्वागत और फैनल यहाँ पे वीवो ने अपना वी नाइन जो वो इंडे के अंदर आज लाँच कर दिया है और काफी टाइम बात यहाँ पे वीवो ने कुछ अच्छा काम किया है और इस बार में वीवो के इस वाले स्मार्टफो आसपसी आपको फोन मिलेगा क्योंकि बॉक्स की पीछे जो MRP दी गई वो आपको 22,999 की मिल रही है तो मुझे लगता है कि 23,000 रुपी की आसपसी आपको फोन मिलेगा फिर भी मैं आपको नीचे कमेंट सेक्षिन में इसका अपड़ेट दे दूगा जब इसकी ऑफिशिल प मिलता है अगर आप इसको आइफोन 10 से कमपैट करेंगे तो इस नहीं करते है फटाफट से इसका डबा जो खोल देते हैं तो यहां पर बोक्स को इस दुरी की से ओपन कर लेते हैं और यहां पर सबसे पहली चीज़ चुआती है वह है इसके नहीं से हम उसको बाहर निकाल ल मिलता है यूजियर मैनुल वारंटी कार्ड वगर आपको सब्सक्राइस में देखने को मिल जाते हैं उसके बाद फाइनली हमारा फोन और एक चीज़ में कहूंगा यार बहुत ही ज्यादा स्लिम और बहुत ही ज्यादा लाइट वेट इस बात से कोई शक नहीं है तो यहां आप इसको साइड में रखते हैं देख लेते कि अंदर हमें क्या कुछ मिलता है चार्जर देखिंगे आपको कुछ इस तरह की का मिलता है और मैंने जो कंपनी से कंफर्म कर लिया हूँ यह जो है वह फास्ट चार्ट सपोर्ट नहीं करता है उसके बाद आपको यहां पर एक तो यह भी आप जो इस्तेमाल कर सकते हैं यह कुछ बॉक्स कंटेंड इसको अटाता है और सीथे हमारे फोन की तरफ आते हैं तो फोन को बूर्ट करने थे उससे पहले आप लोगों में इसका एक फिजिकल ओपर जो दे रहेता हूँ फोन के राइट सेड में आप देखिंग आपको यहाँ पर SIM tray मिलता है और अच्छी बात है कि आप इसके ने दो SIM card और साथ में एक MicroSD card भी लगा सकते हैं फोन के ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं मिलता है और फोन के पीछे की तरफ आपको यहाँ पे 16 प्लस 5 मेगापिसल का dual rear-fishing camera मिलता है F2.0 और F2.4 का aperture मिलता है आ साथ में इसके दर आप लोग को earpiece sensors और आपको यहाँ पे 24 Megapixel का selfie मिलता है जो portrait mode AR mode का विस सारी फीचर जो वह support करता है फोन के निचे की तरफ देखें तो यहाँ पे आप लोग को on screen navigation जो बटन देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ पे हम जो फोन को boot करते हैं जब तक के लिए मैं आप लोग को उसकी remaining technical specification जो वह दे रहता हूँ इस phone के निचे आप लोग को जो वह 6.3 inch की full HD plus की जो वह display मिलती है जो की corning glory glass 3 के साथ में protect किये गया है जो कि आपको 19.9 का aspect ratio देता है आपको एक notch के साथ में मिलता है बहुत ही ज्यादा bright आपका display है आप देखिएंगे इस तरी की आपको clarity मिलती है एक IPS display है यहाँ पे आप लोग को यह वाला प्रोसर नहीं मिल रहा था और ऐसे feature ऐसे design और ऐसा camera नहीं मिल रहा था बहुत ही अच्छा improvement किया है कि Vivo ने V9 के अंदर ऐसी प्राइजिंग रहा है लेकिन बहुत major improvements जो वो लेकिया आई आपको ध्यान रखना है साथ में आपको यहाँ पे जो वो 3260 mAh की scanner बैटरी मिलती है और यहाँ पे आपको इसके नहीं चार जीवी की RAM और 64 जीवी की storage मिलती है आप इसको कोपी हुआ लेकिन यार Android में मिल रहा है budget में तो अच्छी बाते बुरी बात नहीं अगर आपको अच्छी चीज़ ले रहे हो और दे रहे तो अच्छी बाते यहाँ पर हम जाते सबसे पहले कहां पर सेटिंग्स में और देख लिए इसमें कौन सा वर्जिन मिलता है थैंक्फुली आप लोग को इस फोन के अंदर लेटस एंड्रोइट 8.1 का वर्जिन मिलता है जो मैं आपको यहाँ पर निकार रहता हूं मोर सेटिंग्स में जाते आप देखेंगे 8.1.0 और यहाँ अच्छी बात है कि लेटर शोचन आपको इसमें जो देखने को मिलता है उसके बाद हम चेक करते कि आप लोग को स्टोरेच और रैम कितना फ्री मिलता है फिर्स बूट में तो आप देखेंगे 64 GB की से लगबक से आपको 49 GB के असपास फ्री मिलता है और चार्ज में से लगबक से 1.62 GB के आसपास आपको रैम जो फ्री मिलता है और इसके बाद आप देखेंगे आपको बहुत सारी चीजे मिलती है कस्टमाइज करने के लिए मुझे यहाँ एक अपडेट भी आया है जो मैंने अभी देखा सबस्क्राइब है तो यह सारी चीज़ां कर सकते हैं और सोब बता देखेंगे यह अपको आइपोन जैसा ही मिलता आपको नोटिफिकेशन पैनल मिलता है और का पूंधी तरफ यहाँ पर आपको यहाँ कर सबस्क्राइब लेकिन श्कान कि इसके अंदर कुछ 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 ल तक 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 बराबाब से अनलोग भी मिल जाता है तो फेस अनलोग आप इसमें फीचर उठा सकते हैं फाइनली बात किरते इस फोन की इस पर यहां पर रियर फिसिंग कैमरा रहा है 16 प्लस 5 मेगा पिसल का यह बहुत ही अच्छे पिच्छर ले रहा है इसके जो पोट्रेट मोडे वो काफी अच्छा रियर साइड का आप देखिए इस तरह को clarity मिलते हैं मैं आप लोग को एक 100% dedicated camera वीडियो जो बनाऊंगा जिसके आप लोग को जच करने के लिए छोड़ दूगा इसका camera आपको कितना पसंद है और आपको बहुत सारा इसमें clarity मिलता है डेप्थ इसका काफी अच्छा है और बुके मोड्स भी देखेंगे आपको कहीं कहीं कुछ चीज़े दिख जाती है कि आपको बाल बलर नहीं है यह बलर नही तो यह भी आप मुझे कमेंट करें के बता सकते हैं तो मिलता है आप से अगली वीडियो में एक नए वीडियो के साथ तिल इन वे गरेट डे एंड ऑल्वेस कीब स्माइलिंग